सिद्ध योग में आपका स्वागत है। हम आप सबके लिए ऑनलाइन योग कक्षाएं आयोजित कर रहे हैं जो अंग्रेजी और हिंदी दोनों भाषाओं में उपलब्ध हैं। हम प्रत्येक दिन सुबह पाँच बजे से रात दस बजे तक बारह अंग्रेजी और चार हिंदी की कक्षाओं के साथ आपके लिए उपस्थित हैं, ताकि आपको प्रत्येक दिन सही समय पर योग का अभ्यास करने में सुविधा हो। ये दो सप्ताह एक ऐसा समय है जिसमें आप शामिल होकर अपने जीवन में एक सकारात्मक परिवर्तन का अनुभव कर सकते हैं, वह भी बिल्कुल मुफ्त में।
क्या आपकी रीढ़ की हड्डी बहुत ज़्यादा कमज़ोर है? आपकी कमर के निचले भाग में बहुत ज़्यादा दर्द रहता है, जिसके कारण आप दिन भर बहुत परेशान रहते हैं। आपके दिमाग में बहुत ज़्यादा निगेटिविटी रहती है। आपको थायराइड की समस्या है, जिसकी वजह से आपका वजन या तो एकदम से बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है या फिर एकदम से बहुत ज़्यादा गिर रहा है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको एक चमत्कारिक आसन के बारे में बताने वाले हैं, जो आपको हेल्प करेगा आपकी इन सभी परेशानियों से निजात दिलाने में। तो मैं अतुल मिश्रा siddhi yoga से आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं सेतुबंध आसन के बारे में, जिसका कि इंग्लिश में नाम है ब्रिज पोज। तो दोस्तों, ब्रिज का अर्थ होता है सेतु और बंद का अर्थ होता है लॉक, इसलिए हम इसको सेतुबंधासन या फिर इंग्लिश में ब्रिज पोज कहते हैं। आप लोगों को ध्यान रखना है कि अगर आपको नी पेन की समस्या है, अगर आपको कांस्टेंट लोअर बैक में पेन है, अगर आपको सर्वाइकल की समस्या है, तो आपको इस आसन को नहीं करना है। अगर आप फिर भी इस आसन का अभ्यास करते हैं इन समस्याओं के साथ, तो आपको प्रॉप्स के साथ और कुछ स्पेशल टेक्निक यूज करनी है, जिनके बारे में भी हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो आपको वीडियो एंड तक देखना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं प्रैक्टिस अपने सेतुबंधासन की। तो सबसे पहले आपको दंडासन की पोजीशन में बैठ जाना है। उसके बाद दंडासन में बैठने के बाद आपको अपने दोनों पैरों को बेंड करके दोनों हाथों को अपने हिप्स के थोड़ा सा पीछे की तरफ ले जाएंगे। हिप्स को नीचे करके कोहनियों के सपोर्ट से आपको कमर के बल लेट जाना है। दोनों पैरों को सीधा करेंगे, मिला के रखेंगे दोनों पैरों को, दोनों हाथ अपने हिप्स के साइड से रखेंगे। अब हम सेतुबंधासन की पोजीशन में जाएंगे तो पहले हमको अपने दोनों पैरों को एक एक करके बेंड करना है। तो घुटनों से मोड़ लेंगे दोनों पैरों को। दोनों पैरों के बीच में आपको गैप रखना है। कितना गैप रखना है? जितना आपके शोल्डर्स एक दूसरे से दूर हैं उतना ही आपकी जो एड़ियां हैं वो एक दूसरे से दूर रहेंगी। ध्यान रखना है, हाथों को साइड से रखना है, हाथों की सारी उंगलियां बिल्कुल खुली रहेंगी। अब दोनों हाथों को मैट की तरफ प्रेस करेंगे, दोनों पैरों को मैट की तरफ प्रेस करेंगे और गहरी श्वास अंदर लेते हुए धीरे धीरे अपने हिप्स को ऊपर की तरफ उठाएंगे इस तरीके से। ध्यान रखना है आपके दोनों शोल्डर्स मैट पर रहेंगे, दोनों फीट एक दूसरे के पैरेलल रहेंगे। अब आपको अपना ध्यान अपनी कमर के निचले भाग पर ले जाना है। ध्यान दीजिए अपनी कमर के निचले भाग पर। श्वास लेते हुए थोड़ा सा और अपने हिप्स को ऊपर की तरफ उठाएंगे तो आप अपने कमर के निचले भाग पर हल्का सा प्रेशर फील करेंगे, जो कि आपको हेल्प करता है आपकी साइटिका की समस्या में। अगर आपको स्लिप डिस्क की परेशानी है तो उसमें भी ये आपको आसन बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। अगर आपको लोअर बैक पेन है उसमें भी ये आसन आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। आप इस तरीके से होल्ड कर सकते हैं। आपको 30-30 सेकंड के स्टार्टिंग में एज अ बिगिनर 2 से 3 राउंड करने हैं। ये आसन आपकी थाई मसल्स को भी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करता है, क्योंकि आप अगर ध्यान देंगे तो आपकी थाई मसल्स पर भी प्रेशर आ रहा है। आपके जो बटक्स हैं, जो हिप्स हैं, उनमें भी कहीं ना कहीं आपको कॉन्ट्रैक्शन फील होगा, तो आपकी हिप्स की टोनिंग को क-, बहुत अच्छा कर देता है ये। कुछ लोगों में बहुत ज़्यादा हिप्स लूज होते हैं तो उनके लिए ये आसन बहुत अच्छा है अपने हिप्स की टोनिंग करने के लिए। अगर आपको इस तरीके से होल्ड करने में परेशानी होती है, आप ज़्यादा देर तक नहीं रोक सकते, तो आप दोनों कोहनियों को एक एक करके बैंड करके अपनी बैक साइड को इस तरीके से सपोर्ट देकर भी इस आसन को कर सकते हैं। बट ध्यान रहे आपके दोनों शोल्डर्स नीचे जमीन पर टच रहेंगे, दोनों फीट एक दूसरे के पैरेलल रहेंगे। अब वापस आने के लिए आपको क्या करना है, धीरे से अपने हाथों को वापस लेके आएंगे अब मैट पर वापस, फिर धीरे धीरे अपने हिप्स को नीचे मैट पर लेके आएंगे। तो ये दोस्तों अगर आप कंप्लीटली फिट हैं तो आपको इस आसन को इस तरीके से करना है। अगर आप बिल्कुल बिगिनर हैं, आप अपनी कमर को ज़्यादा ऊपर नहीं उठा पाते हैं या फिर आपको सर्वाइकल की समस्या है, तो आपको इस तरीके का पिलो अगर आपके घर पर अवेलेबल है तो आप इस तरीके का पिलो ले सकते हैं। अगर ये अवेलेबल नहीं है तो आप कोई भी ब्लैंकेट लेकर उसको फोल्ड करके इस तरीके से अपनी मैट पर रख लीजिए। उसके बाद आपको उस ब्लैंकेट या पिलो पर लेट जाना है, बट ध्यान रहे आपको इस तरीके से लेटना है कि आपके जो दोनों कंधे हैं वो पिलो के ऊपर रहेंगे और आपके जो सर है वो मैट पर रहेगा। तो इस तरीके से जब आप पोजीशन लेते हैं और आप आसन के फाइनल पोज में जाएंगे तो आपकी गर्दन पर कोई भी प्रेशर नहीं पड़ेगा। तो दोनों हाथों को बॉडी के साइड से रखेंगे, फीट को पैरेलल करेंगे, दोनों हील्स में शोल्डर के बराबर गैप रखेंगे, हाथ की हथेलियां और पैर के पंजों को प्रेस करते हुए श्वास भरते हुए धीरे धीरे अपने हिप्स को ऊपर की तरफ उठाएंगे। तो इस तरीके से आप होल्ड कर सकते हैं। यहाँ पर आप चाहें तो फिर से हाथों को बैंड करके अपनी कमर को सपोर्ट देके भी इस तरीके से इस आसन को होल्ड कर सकते हैं। तो इस तरीके से या फिर इस तरीके से। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि आपकी गर्दन पर बिल्कुल भी प्रेशर नहीं आएगा। अगर आपको सर्वाइकल है, लो ब्लड प्रेशर है, तो आपको अपनी गर्दन की मसल्स को रिलैक्स रखना होता है। तो आपको इस तरीके से इस आसन का अभ्यास करना है। वापस आने के लिए धीरे से हिप्स नीचे रखेंगे और बैठने की अवस्था में आ जाएंगे। अब नेक्स्ट है कि अगर आप इस आसन को करते हैं और आप अपने हिप्स को ऊपर नहीं उठा पा रहे हैं तो आपको किस तरीके से करना है। आप इस तरीके का पिलो या फिर ऐसे ही जो हमने लास्ट टाइम यूज किया था इस तरीके के दो पिलो आप ले सकते हैं। यहाँ पर अपनी कमर के पीछे रखना है और इस पर आपको इस तरीके से लेट जाना है। साथ में आप ले सकते हैं बेल्ट। तो अगर बेल्ट अवेलेबल नहीं है तो घर पर कोई भी कपड़ा या फिर चुन्नी आप ले सकते हैं। उसको इस तरीके से अपने पैर पर लॉक कर लेंगे, दोनों हाथों से पकड़ लेना है, गर्दन को रिलैक्स करेंगे। अब यहां से क्योंकि आपकी कमर का अधिकतम भाग जो है वो पिलो के ऊपर है, तो जब आप अपने हिप्स को ऊपर उठाते हैं तो आप बहुत ही आसानी से और ज्यादा से ज्यादा अपने हिप्स को ऊपर की तरफ उठा सकते हैं। तो यहाँ पर आप जब ज्यादा से ज्यादा उठाते हैं तो आपकी जो चेस्ट है, जंगुलर है, वो चिन के बहुत ज्यादा पास आ जाता है। तो यहाँ पर आपका जालंधर बंद भी लगता है, जो कि आपकी थायराइड की समस्या के लिए बहुत ज्यादा अच्छा है। तो इससे आपकी थायराइड ग्लैंड एक्टिव हो जाती है और वो अच्छे से काम करने लगती है, जिससे आपको थायराइड की समस्या से निजात मिलता है। फिर वापस आने के लिए धीरे धीरे आप अपने हिप्स को वापस मैट पर रखेंगे और बैठने की पोजीशन में आ जाएंगे। अगर आपके पास घर पर इस तरह का पिलो अवेलेबल नहीं है तो आप बिना इसके भी सीधे लेटकर पीठ के बल और इस तरीके से बेल्ट को लेकर श्वास भरते हुए इस तरीके से भी इस आसन का अभ्यास कर सकते हैं। तो जब आपको सपोर्ट मिलती है आपके फीट से और बेल्ट से, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा अपने हिप्स को ऊपर उठा पाते हैं। वापस आने के लिए हमेशा अपनी श्वास छोड़ते हुए धीरे-धीरे आपको वापस आना है। अब आप बेल्ट को साइड में रख के बैठने की पोजीशन में आ जाएंगे। तो दोस्तों, इस तरह से आपको इस सेतुबंधासन का अभ्यास करना है। जो प्रिकॉशंस आपको बताई हैं उनका आपको खासकर ध्यान रखना है। अगर आपको कुछ भी परेशानी है तो आपको प्रॉप्स के साथ इस तरीके से ही इस आसन का अभ्यास करना है। मैं आशा करता हूं कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी और आपको सेतुबंधासन करने का सही तरीका समझ में आ गया होगा। जल्दी ही मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।